Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गुलाब का पौधा। अगर आप चाहते हैं कि आपका गुलाब का पौधा हमेशा फूलों से भरा रहे, अनगिनत फूलों से भरा रहे, जैसा कि इस पौधे को आप देख रहे हैं कितनी सारी फ्लावरिंग हो रही है इसके ऊपर, तो नए पौधे को लगाते समय आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर इन चीज़ों का ध्यान आपने एक बार रख लिया तो आप आगे जाकर अगर पौधे को खाद भी नहीं देंगे तब भी आपका गुलाब का पौधा जो है वो सालों साल फ्लावरिंग करता रहेगा और कभी भी ख़राब नहीं होगा, आपके गार्डन में ऐसे ही फूलों से भरा रहेगा। तो फ्रेंड्स, नए पौधे को लगाते समय आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, इसकी potting mix कैसी होनी चाहिए, पौधे को लगाते समय कौन सी सावधानियाँ आपको बरतनी है, कौन सी गलती आपको नहीं करना है और पौधा लगाने के बाद भी कौन सी सावधानियाँ आपको रखनी है जिससे कि आपका गुलाब का पौधा हमेशा फूलों से भरा रहेगा और कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं देने वाली हूँ आपको। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले टिप्स नंबर वन, अगर आपको नया पौधा गुलाब का ख़रीदना है तो ये जो ठंड का टाइम है काफ़ी बढ़िया टाइम होता है गुलाब का नया पौधा लगाने का। इस समय गुलाब की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है और गुलाब का नया पौधा लगाने से बहुत कम चांसेस होते हैं कि हमारा पौधा ख़राब हो जाए। टिप्स नंबर टू, पौधे को खरीदते समय आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि जो भी पौधा आप खरीदेंगे उसका जो ग्राफ्टिंग नोड है, अगर आप हाइब्रिड गुलाब ले रहे हैं जिसको कि हम इंग्लिश गुलाब भी कहते हैं, इसके अंदर ग्राफ्टिंग नोड होता है। लेकिन अगर आप देसी गुलाब ले रहे हैं तो उसके अंदर कोई भी ग्राफ्टिंग नोड नहीं होता है, क्योंकि देसी गुलाब कटिंग से लगाई जाती है। तो फ्रेंड्स, ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये एक हाइब्रिड गुलाब है और इसको मैंने पिछले सीज़न में कटिंग से लगाया था। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा हाइब्रिड गुलाब है यानी कि इंग्लिश गुलाब भी हम कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ हो गई है और इसको रिपोर्ट करने का टाइम है। लेकिन अगर आप नया पौधा ले रहे हैं तो उसको लगाने का तरीका भी यही है जो कि इस वीडियो में मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। टिप्स नंबर थ्री, अगर आप नया पौधा खरीद रहे हैं तो जो भी इसका ग्राफ्टिंग नोड है हेल्दी दिखाई देना चाहिए। इसके अंदर कम से कम दो तीन ब्रांच ग्राफ्टिंग नोड से निकल कर आनी चाहिए। ऐसे पौधे को आप खरीदें। इसके साथ ही आप ऐसा पौधा लें जिसमें ग्राफ्टिंग नोड दो ढाई इंच कम से कम मिट्टी से ऊपर हो। ऐसे पौधे को आप बिल्कुल भी ना खरीदें जिसके अंदर ग्राफ्टिंग नोड बहुत नीचे हो या फिर ग्राफ्टिंग नोड बहुत ज़्यादा ऊपर हो। टिप्स नंबर फोर, नए पौधे को खरीदते समय ऐसे पौधे को आप खरीदें जिसके अंदर जो इसकी पत्तियां हो वो काफ़ी हेल्दी दिखाई दे रही हो, हरी हो और उसके अंदर कोई भी कीड़ा या फिर फंगस ना लगा हुआ हो। फ्रेंड्स, इसके बाद टिप्स नंबर फाइव जो कि बहुत ज़रूरी है, यहाँ अगर आपने गलती की तो आपका पौधा आगे जाकर ख़राब हो जाता है। काफ़ी सारे लोग यहीं पर गलती करते हैं जिसकी वजह से अगर वो नया पौधा लगाते हैं तो नया पौधा एक दो दिन बाद ही सूख जाता है। वो गलती वो तब करते हैं जब वो रूट बॉल को पॉट से हटा रहे होते हैं या फिर आप जब भी नर्सरी से लेकर आते हैं तो आप देखेंगे कि ग्रो बैग में लगा होता है, काले रंग की पॉलीथीन में गुलाब का पौधा लगा हुआ होता है। उसको हटाते समय आप कुछ सावधानियाँ जो हैं वो ज़रूर बरतें, जैसे कि आपको रूट बॉल बिल्कुल भी नहीं तोड़ना है। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा हार्ड है, लाल मिट्टी है, तो आप थोड़ी-थोड़ी मिट्टी उसकी हटा दीजिए। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि पूरी की पूरी जो मिट्टी है वो हटा देते हैं, अच्छे से उसको धोते हैं, उसके बाद उसको लगाते हैं। लेकिन अगर आप इस तरीके से पौधे को लगा रहे हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है पौधे में, और वहाँ पर फंगीसाइड का इस्तेमाल भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आप फंगीसाइड का इस्तेमाल नहीं करते हैं ऐसी कंडीशन में तो जो हमारा पौधा है वो शॉक में चला जाता है, क्योंकि जो इसकी जो जड़ें हैं वो भी काम करना बंद कर देती हैं, शॉक में चली जाती हैं, जिसकी वजह से आपका जो नया पौधा है वो ख़राब हो जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपके साथ एक एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ कि स्टार्टिंग में जब मैंने gardening शुरू करी और वही पौधे मेरे ज़्यादा ख़राब हुए जिनके रूट बॉल को मैंने ब्रेक कर दिया था, और वो पौधे मेरे कम ख़राब हुए जिनके रूट बॉल मैंने नहीं तोड़े। तो आज जब भी मैं नए पौधे को लगाती हूँ तो कभी भी रूट बॉल को नहीं तोड़ती हूँ। अगर आप नया पौधा मार्केट से ले रहे हैं तो उसमें लाल मिट्टी होती है तो उसको आप थोड़ा-थोड़ा हटा सकते हैं, लेकिन आपको पूरा रूट बिल्कुल भी नहीं तोड़ना है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। ये पहली गलती है जो हम करते हैं और हमारा पौधा ख़राब हो जाता है। लेकिन अगर आप नया पौधा लेकर आ रहे हैं, उसकी मिट्टी लाल है और बहुत ज़्यादा हार्ड है, तो उसको हटाना भी ज़रूरी होता है। तो थोड़ा-थोड़ा सा आप इसको हटा दीजिए, क्योंकि अगर आप उसको नहीं हटाएंगे तो आगे जाकर Repotting के बाद पौधे की रूट की ग्रोथ कम होती है और पौधा फ्लावरिंग भी कम करता है। इस चीज़ को मैंने आपको इतनी डिटेल में इसलिए समझाया क्योंकि हमारा पौधा आगे जाकर इस एक गलती की वजह से ख़राब हो जाता है। इसके बाद टिप्स नंबर सिक्स, पॉट का साइज़ आपको कितना रखना है। पॉट का साइज़ आपको बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। जो भी पौधा आप लेकर आ रहे हैं, अभी पौधे की ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं है, तो पहले आप उसको एक मीडियम पॉट में लगाएं। ये जो पॉट मैंने लिया है ये है दस इंच का पॉट। आगे जाकर जब आपका पौधा अच्छे से ग्रोथ करना स्टार्ट करेगा तो उसको आप बारह से चौदह इंच के पॉट में लगा सकते हैं। स्टार्टिंग में ये जो है वो सिर्फ चार इंच के पॉट में मैंने इसको लगाया था। इसके बाद टिप्स नंबर सेवन, जो भी पॉट आप लेंगे उसमें अच्छा खासा ड्रेनेज हॉल होना चाहिए। आप उसमें काफ़ी सारे छेद बनाएं ताकि जब भी आप पानी इसके अंदर डालें तो पानी ना रुके, क्योंकि यहाँ तक हमने सारी सावधानियाँ बरती और अगर आपके पौधे का जो ड्रेनेज होल है वो प्रॉपर नहीं है, पानी बेस में रुक रहा है, तो इससे भी गुलाब के पौधे की जड़ों में फंगस लग जाता है और हमारा अच्छा खासा पौधा खराब हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने धान के छिलके का इस्तेमाल किया। सबसे पहले बेस में मैंने धान का छिलका रखा है। आप टूटे हुए पॉट के टुकड़े भी रख सकते हैं, लेकिन आपको उन टुकड़ों को ऐसे रखना है कि वो नीचे जो छेद है उसको बंद ना करें। इसके बाद टिप्स नंबर एट, गुलाब के पौधे की Potting mix कैसी होनी चाहिए। जब भी कोई पौधा आप लगाते हैं तो Potting mix ऐसी होनी चाहिए जो हल्की हो, जिसके अंदर पानी लंबे टाइम तक ना रुके। ये ऐसी मिट्टी हो जिसमें हल्का सा मिट्टी जो है वो मॉइस्ट बना रहे।
गुलाब की Potting mix बनाने का सबसे आसान तरीका है कि जो भी मिट्टी आप बनाएं उसमें आपको आधी नॉर्मल मिट्टी लेनी है। नॉर्मल यानी जो भी आपके पास गार्डन सॉइल है उसको आपको आधा रखना है और आधा आपको कंपोस्ट लेना है। कंपोस्ट कोई भी ले सकते हैं आप, वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं आप, या फिर गोबर की खाद भी ले सकते हैं आप, या फिर आप जो आधी मात्रा कंपोस्ट की ले रहे हैं उसमें आप आधा वर्मी कंपोस्ट और आधा गोबर की खाद दोनों को ले सकते हैं, लेकिन कंपोस्ट और मिट्टी की मात्रा आपको आधी आधी रखनी है। इसके साथ ही आपके पास अगर धान का छिलका है तो थोड़ा सा धान का छिलका आप इसके अंदर ज़रूर मिला लीजिए, थोड़ा सा कोकोपीट आप एडिशनल, ये दोनों चीज़ें एडिशनल है, कोकोपीट और धान का छिलका, इन दोनों को मिलाने से जो मिट्टी है उसकी ड्रेनेज बहुत अच्छी बनती है, मिट्टी बहुत हल्की बनती है। काफ़ी सारे लोग रेते का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैं कभी भी Potting mix में रेते का इस्तेमाल नहीं करती हूँ। उसके इस्तेमाल से मिट्टी एक तो भारी हो जाती है, पॉट भी हमारा भारी हो जाता है, तो इसीलिए आप कोकोपीट और धान के छिलके का एडिशनल इस्तेमाल करें और आधी मिट्टी और आधा आप कंपोस्ट लें। अगर आपके पास धान का छिलका नहीं है या फिर कोकोपीट नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको साठ प्रतिशत कंपोस्ट लेना है। कंपोस्ट आप कोई भी ले लीजिए, आपकी इच्छा है, लेकिन जो मिट्टी की मात्रा है आपको सिर्फ चालीस प्रतिशत रखनी है, यानी कंपोस्ट ज़्यादा और मिट्टी कम। ऐसी Potting mix में लगाकर भी गुलाब आगे जाकर अच्छी ग्रोथ करता है, जड़ें अच्छी ग्रोथ करती हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद टिप्स नंबर नाइन, पौधे को लगाते समय जो इसका ग्राफ्टिंग नोड है उसको आपको नहीं ढकना है। ग्राफ्टिंग नोड को हमेशा आपको एक डेढ़ इंच मिट्टी से ऊपर रखना है। फ्रेंड्स, इस पौधे में ग्राफ्टिंग नोड नहीं है, लेकिन जहां से नई ब्रांच निकल कर आ रही है वहां तक इसको मैं पूरा मिट्टी से कवर कर दूंगी। ग्राफ्टिंग नोड को ठीक से समझने के लिए मैं आपको मेरा दूसरा पौधा दिखा देती हूँ जिसको मैंने नर्सरी से परचेज़ किया था, जिसके अंदर ग्राफ्टिंग नोड है। तो चलिए देखते हैं ग्राफ्टिंग नोड क्या है और गुलाब के पौधे में उसकी जानकारी होना क्यों ज़रूरी है। फ्रेंड्स, ये पौधा आप देख रहे हैं, ये है इसका ग्राफ्टिंग नोड। यहाँ से काफ़ी सारी नई ब्रांचेस निकल करके आ रही है। ये एक साल पुराना पौधा है मेरा, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसका ग्राफ्टिंग नोड जो है तीन इंच से ज़्यादा ऊपर है। कई ऐसे पौधे होते हैं जिनको हम परचेज़ करते हैं, उनका ग्राफ्टिंग नोड काफ़ी ऊपर होता है, लेकिन ये दूसरा पौधा आप देख रहे हैं, इसका ग्राफ्टिंग नोड सिर्फ एक डेढ़ इंच ऊपर है मिट्टी से। तो स्टार्टिंग में ही इसका ग्राफ्टिंग नोड काफ़ी ऊपर नहीं। ये एक तीसरा पौधा जो आप देख रहे हैं, इसका ग्राफ्टिंग नोड और भी ऊपर है। तो अलग-अलग पौधे में ग्राफ्टिंग नोड अलग-अलग तरीके से होता है। आजकल नर्सरी में ऐसे भी पौधे आ रहे हैं जिनका जो ग्राफ्टिंग नोड है काफ़ी ऊपर होता है। तो जब भी आप मिट्टी में इसको लगाएं तो ग्राफ्टिंग नोड को कम से कम एक से डेढ़ इंच मिट्टी से ऊपर रखें। इससे आपको जंगली ब्रांच को पहचानने में आसानी होगी। जो भी जंगली ब्रांच निकल कर आती है वो ग्राफ्टिंग नोड से नीचे निकल कर आती है। फ्रेंड्स, इसके बाद टिप्स नंबर टेन, जब भी आप नया पौधा गुलाब का लगाएंगे तो पहले दिन आप उसको अच्छे से पॉट में लगाने के बाद पानी से भर दीजिए। पानी आपको इतना डालना है कि जो नीचे का छेद है वहाँ से पानी निकल कर आने लगे।
इसके बाद टिप्स नंबर इलेवन, जो भी नया पौधा आप लगाते हैं, अगर उसके अंदर फ्लावरिंग हो रही है, कोई फूल है, तो जैसे ही आपका फूल सूखता है, एक नोट छोड़ करके आप उन सभी फूलों को काट दीजिए। जितना आप इनकी कटिंग कर देंगे उतना ही ज़्यादा नई ब्रांचेस आपके गुलाब के पौधे पर उतनी ही जल्दी निकल कर आएगी। कुछ लोग पहले दिन ही इन फूलों को काट देते हैं, लेकिन फ्रेंड्स मैं इनको सूखने के बाद ही काटूंगी। काफ़ी हेल्दी फ्लावर हैं और इनको अभी मुझे बिल्कुल काटना नहीं है। जैसे ही ये फ्लावरिंग ख़त्म हो जाएगी तो मैं इनके टिप को एक नोट छोड़ करके सभी टिप्स को काट दूंगी। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पानी डालने के बाद मिट्टी ने सारा पानी आसानी से सोख लिया, लेकिन अभी भी नीचे से कोई पानी निकल कर नहीं आ रहा है, तो थोड़ा सा और पानी मैं इसके अंदर डाल दूंगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि अभी जो नीचे से पानी निकल कर आने लग गया है, तो इतना पानी आपको देना है जिससे कि नीचे से इसके छेद से पानी निकल कर आने लग जाए। इसके बाद टिप्स नंबर ट्वेल्व, आगे जाकर आपको अपने पौधे को बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, ख़ास तौर पे नए पौधे को। बस इसकी मिट्टी को आपको हल्का सा मॉइस्ट रखना है, बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है और बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना है, क्योंकि पौधा अभी आपका नया नया है। बहुत ज़्यादा आप पानी देंगे तो आपके पौधे की जो जड़ें हैं वो गल जाएंगी, आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। इसके बाद टिप्स नंबर थर्टीन, स्टार्टिंग में दो चार दिन आप पौधे को शेड वाली जगह पे रखें, बहुत तेज़ वाली धूप पर आपको नहीं रखना है। जैसे ही लगे कि अभी आपका पौधा हेल्दी दिखाई दे, आपको इसकी पत्तियां हेल्दी दिखाई दे, तो आगे चार पाँच दिन बाद आप इसको धूप वाली जगह पे ट्रांसफ़र कर दीजिए। नए पौधे को नई मिट्टी के साथ रिपोर्ट करने के बाद कम से कम एक महीने तक आप कोई भी इसको एक्स्ट्रा Fertilizer ना दें। जब नए पत्ते निकल कर आने लगे, नई ब्रांचेस निकल कर आने लगे, तब आप अपने पौधे को Fertilizer दें। अगर स्टार्टिंग में ही आप इसको बहुत ज़्यादा खाद दे देंगे तो आपका पौधा खराब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स गुलाब के पौधे को लगाने का ये एक बहुत सही टाइम है, अक्टूबर का महीना। जितनी मर्जी आप गुलाब के नए पौधे लगाइए, लेकिन इन चीज़ों का ध्यान रखें, आपका गुलाब का पौधा कभी भी ख़राब नहीं होगा। सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और अनगिनत फूल इसके ऊपर खिलेंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.